नानी छियै।
बेटा नहीं है बाबू रा नाती का फसलिया रे।
क्या मांग है आप लोगों का?
पुल चाहिए।
पुल चाहिए।
हाँ।
और नीतीश कुमार से हम लोग यही मांग करते हैं,
पुल चाहिए gopalpur घाट पे।
मध्य विद्यालय gopalpur हाई स्कूल में बन चुका है। विद्यार्थियों को जाने पढ़ने में बहुत दिक्कत होता है। हम लोग सरकार से यही मांग करते हैं कि यहाँ पर ईदगाह घाट पर पुल चाहिए।
पुल चाहिए हम लोग।
आइंदा प्रत्येक दिन यहाँ पर जो है प्रत्येक साल मौत होती है बच्चा का। आज भी एक बच्चा मर गया है डूब करके।
हाँ।
सो तो आपके सामने में है। मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप जब भी यहाँ घटना होता है आप आकर के सुधि बुद्धि लेते हैं। बाकी और कोई प्रतिनिधि आकर के नहीं देखता है क्या हो रहा है यहाँ पर।
सही बात।
नमस्कार, आपको लिए चलते हैं parihari Panchayat के ग्राम gopalpur। जी हाँ, gopalpur बोले तो एकदम नज़दीक में ही है। ये Raniganj क्षेत्र में पड़ता है। Raniganj क्षेत्र में ये जो नदी आप देख रहे हैं, इस नदी का बहुत करामात आपको देखने को पहले भी मिला। इस नदी में कई जानें गई हैं और यहाँ पे एक आसिफ नाम करके लड़का फिर से जान दे दिया, जिसका पिताजी का नाम नजाम था। जी हाँ, वार्ड नंबर 10 का रहने वाला नजाम और उनका बेटा आसिफ आज अपने जान से हाथ धो लिया। वो कारण इसलिए हुआ जो कि आप सभी को पता है। जी हाँ, आपको बता दें कि यहाँ पर चेचरी पुल है और चेचरी पुल को टपने में यानी उसको पार करने में ये जान गई है। अभी तक सरकार मौन खड़ी है, जबकि सभी पंचायत के नेतागण और यहाँ के विधायक जी और यहाँ के जिला अध्यक्ष सारे लोग जान रहे हैं, लेकिन कार्रवाई कुछ नहीं हुआ है। जबकि यहाँ पे जो घटना हुई, यहाँ पे Raniganj प्रखंड के thana प्रभारी और भी कई लोग यहाँ पर आए और जांच पड़ताल करके चले गए, लेकिन समस्या वो नहीं है। समस्या ये है कि यहाँ पर कई जाने गई हैं और यहाँ पे पुल लोगों का मांग है। आज 7 साल से यही मांग दोहराया जा रहा है कि gopalpur घाट पे पुल होना चाहिए, लेकिन सरकार के कान में जूं नहीं रेंगती। आपको बता दें, ये समस्या आम नहीं है। आप देख रहे हैं aawazaapka और आपके साथ है mspardesi।
नमस्कार, आप देख रहे हैं AAWAZ AAPKA और आपके साथ है mspardesi। जी हाँ, हम gopalpur और यहाँ पे जो parihari Panchayat है और बीच में जो धार है वही धार पे हम अभी खड़े हैं। इसलिए खड़े हैं कि हम आपको कोई पानी नहीं दिखा रहे हैं। पानी तो इतना हुआ है कि जनता त्राहिमाम है, लेकिन आपको बता दें कि ये पानी में एक चेचरी पुल आप देख रहे हैं, ये जो चेचरी पुल देख रहे हैं वो उस साइड को जाती है जो दूसरे गांव से जोड़ती है। आपको बता दें कि वार्ड नंबर 10 का एक बच्चा ये चेचरी पार करने में इस साइड से उस साइड जाने में गिर गया और गिरने के बाद उसका दम निकल गया। सुनिए सुशासन बाबू, ये मामला 7 साल से चल रही है कि यहाँ पे पुल होनी चाहिए। अब तो पूजा के तरह किसी का जान जब तक नहीं जाता है तब तक पूजा में मजा नहीं आता है। ठीक उसी तरीके से ये नदी कईयों का जान ले चुका है, लेकिन सरकार के कान में जूं तक नहीं पड़ता। आपको बता दें कि यहाँ पे 7 साल से मांग हो रही है कि कम से कम पग पैदल पुल भी दे दिया जाए, लेकिन आज तक सुनवाई नहीं हो रही है। यहाँ के विधायक कई बार बोले हैं कि हम इस बार करा देंगे, हम इस बार करा देंगे, लगातार दूसरा बार भी विधायक बना, लेकिन अभी तक कोई काम सुचारू रूप से धरातल पे नहीं उतरा। आपको बता दें कि यही वो धार है जहां पे पहले भी घटना हुई थी और आज भी घटना हुई है। एक बच्चे का, जिस बच्चे का उम्र लगभग 12 से 13 साल है, लेकिन बच्चे की माँ-बाप का क्या हाल है वो भी हम आपको दिखाएंगे। आइए थोड़ा सा हम जानकारी यहाँ के ग्रामीण से ले लेते हैं कि हुआ कैसे था। जी, क्या नाम है आपका?
मोहम्मद इसराइल।
आप ये बताइए, ये जो बचवा डूबा तो ये बचवा कैसे डूबा?
जी। तीन चार ठो बच्चा लचका पर से जा रहा था।
टप रहा था।
हाँ, उसी में जो है ना एक बांस टूट गया।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ हाँ,
पानी जो ज़्यादा आया, एक बांस साइड का जो टूटा, उसके बाद वो नीचे गिरा, नीचे ही रह गया।
टूटा,
तब तक मैं मालूम हाँ नहीं, वो नीचे ही दब गया।
यानी गिरने के बाद ऊपर नहीं आया। अच्छा, हाँ
बच्चा सब हल्ला किया तो हम लोग दौड़ करके आए, तब उनको जा कर के पानी में डूब करके जो है निकाले।
हाँ, निकाले। क्या बचवा का नाम था
बचवा का नाम आसिफ,
और उसका पिताजी का क्या नाम था?
मोहम्मद नजाम।
मोहम्मद नजाम। वार्ड नंबर कितना है उनका?
दस।
10 नंबर का रहने वाला है।
जी।
अच्छा, आप ठीक है, बढ़िया बात है। क्या नाम है बाबू?
मोहम्मद सद्दाम।
अच्छा, तुम भी वही टोला का हो।
हाँ।
हाँ, तो बचवा कैसे डूबा तनी बताओगे एकदम हल्का आवाज में थोड़ा सा।
आया उन चचरी जा रहा था उस पार।
अच्छा
चचरी का जो बाँस था ना टूट के नीचे गिर गया। वो बच्चा भी अंदर चला गया।
गिर गया। हाँ, उसके बाद अंदर ही रह गया, हेलने नहीं जानता था, बच्चा नहीं जानता था।
बस उसके बाद हाँ अंदर ही रह गया। पत नहीं नहीं।
अच्छा, इसलिए वो डूब गया।
हाँ इसलिए डूब।
आप कुछ और ग्रामीण से हम जानते हैं, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अयूब साबिर है।
अच्छा, आप अयूब जी ये बताइए कि मामला कई बार आगे भी हुआ है, कई कई जानें यहाँ पर गई है, आप यहाँ के निवासी हैं, आ, अच्छी बात है।
जी जी। जी जी जी।
और ये जो धार का मामला है, ये जो पुल का मामला है, आए दिन सात साल से ये चर्चा में है।
जी।
कई बार जिला अध्यक्ष बीजेपी के उनसे भी बात हुई, लेकिन पग पैदल पुल का बात हुआ था, लेकिन अभी तक बना नहीं।
जी।
और विधायक जी का जो आश्वासन है, हाँ।
इससे इससे पूर्व जो हम लोग यहाँ से दस आदमी मिल के तस्लीमुद्दीन जी जब सांसद थे उनके पास पहुँचे थे हम लोग कि यहाँ पे एक पुल का आवश्यकता है, मांग किए थे।
जी, हाँ। जी।
तो उन्होंने आश्वासन दिए थे कि ठीक है, मैं वहाँ इंजीनियर को भेजता हूँ, पुल बन जाएगा।
जी,
उनके बाद उनका देहांत हो गया। उनका लड़का सरफराज जो आया एक साल के वो मतलब दरमियान में, उनको भी हम लोग जाके बोले कि यहाँ एक पुल का
अच्छा अच्छा,
इस चचरी पर उसको चढ़ा दिए थे।
आवश्यकता है। इस चचरी यहाँ बना हुआ था, वो भी आकर के निरीक्षण करके गए, आश्वासन दे के गए कि ठीक है बन जाएगा।
हम्म,
आज तक इस यहाँ पर जो भी नेता आए हुए हैं आश्वासन देते हैं कि पुल बन जाएगा, लेकिन धरातल पर कुछ नहीं होता है।
हाँ, लेकिन धरातल पे कुछ नहीं होता। जी हाँ,
प्रदीप सिंह भी बगल के पड़ोस में आए थे, bhargama प्रखंड के हरिपुर कला पंचायत में, उन्होंने भी आश्वासन दिए कि ठीक है मैं यहाँ से रोड और कला बलवा से जोड़ूंगा, मध्य विद्यालय gopalpur है और इधर इधर ईदगाह है, दोनों को पुल बनवा करके जोड़ूंगा।
जी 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 जी,
अभी तक तो धरातल पर कोई काम नहीं हुआ है।
अभी तक कुछ नहीं हुआ है।
यहाँ जो है प्रत्येक वर्ष बाढ़ के टाइम में कोई न कोई घटना, एक बच्चा दो बच्चा मर ही जाता है डूब करके।
जी जी, आपको बता दें कि हम बार बार कह रहे हैं कि पूजा में कट्टी होता है, बोले तो उसका कुर्बानी दिया जाता है। इस बार भी दशहरा में कई बलि चढ़ा, तब जाके पूजा संपन्न हुआ। कितना बलि लीजिएगा सरकार? है सुशासन बाबू, ये जो नदी है, इस नदी में कितना बलि और आप लीजिएगा? आइए हम थोड़ा सा और हम मैं कैमरामैन से बोलूंगा थोड़ा सा इधर आइए। ये जो आप देख रहे हैं ये ये लचका है और ये लचका के सामने में पूरा बाढ़ देख रहे हैं। और उस साइड आप दिखाइए, उस साइड वहां पर दिखाइए आप कि किस तरीके से वहां से यहाँ को जोड़ना है। उस साइड दूसरे, दूसरा गांव है और इस साइड दूसरा गांव है। ये सारा चीज आपको देखना होगा। और मैं बता दूं कि यहां पे कईयों जान गई है, कई जान गई है। और कई बार ऐसा भी हुआ है कि लोग जब मोटरसाइकिल से, साइकिल से इस पार से उस पार हुआ तो मेरे सामने में भी गिरा है, मैं उनका भी वीडियो बना के डाला था। यहाँ के नेतागण धरातल पर कुछ करते नहीं हैं और धरातल पर जिस दिन हो जाएगा तब यहाँ के पब्लिक खुश हो जाएंगे। जी बोलिए।
यहाँ जो तीन दिन के मतलब दरमियान में जो बारिश हुई है, बहुत सा किसान का धान फसल क्षति हो गया है।
हाँ, वो तो हुआ है
वो कोई देखने वाला अभी तक सीओ बीडीओ नहीं आए हैं। पूरा पंचायत में आप पता लगा सकते हैं, देख सकते हैं कि बाढ़ की क्या भयावह स्थिति है।
जी। आपको बता दें कि डीएम साहब परसों ही ऑर्डर किए हैं सभी पंचायत के जो किसान सलाहकार हैं उनको कि उनका क्षतिपूर्ति को देखे और वहां का वीडियो बना करके एकाग्र करे। इस पे बात हो रही है सरकार से और काम भी होने वाली है। parihari से mspardesi।
हमें यहाँ पुल चाहिए। नीतीश कुमार पुल चाहिए। नीतीश कुमार पुल चाहिए।
अगर आप सभी को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।